नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PRACTICALTECHNICIAN चैनल में। I hope आप लोग सभी बढ़िया ही होंगे। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको दिखाने वाला हूं कि किस तरीके से एक एयर हैंडलिंग यूनिट के अंदर जो पार्ट्स लगे रहते हैं, जैसे कि MOTOR और आपकी ब्लोअर, तो उनके बीच में जो पुली होती है उनकी ALIGNMENT किस तरीके से करी जाती है, कौन सा प्रोसेस रहता है, कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना होता है, सारी बातों का या ये कह लीजिए सारी प्रोसेस का डिटेल इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और ये भी बताऊंगा आगे चल के कि किस तरीके से जो इंडिविजुअल पार्ट्स होते हैं, यानी कि सिर्फ MOTOR या सिर्फ ब्लोअर इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं किसी भी ahu के अंदर। आपके जितने भी पार्ट्स लगे रहते हैं ahu के अंदर वो सारे मिलकर जब काम करते हैं तभी जाके आपकी जो एयर का फ्लो है या एयर की जो क्वांटिटी है उस पर कोई असर नहीं पड़ता। ये, ये कह लीजिए एक तरीके से आपका ahu अच्छे से वर्क कर पाता है और जो आपकी कूलिंग है वो अच्छे से जनरेट हो पाती है और आगे चल के आपको कोई भी कंप्लेंट नहीं देखने को मिलती है कूलिंग के रिगार्डिंग। तो चलिए वीडियो को जल्दी से स्टार्ट कर देते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगेगा तब आप लाइक करिएगा, और आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे कि मेरे आने वाली नई वीडियोस का आपके पास नोटिफिकेशन आ पाए। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ।
PRACTICALTECHNICIAN चैनल से जुड़ने के लिए नीचे दिए गए सब्सक्राइब वाले बटन पर क्लिक कीजिए, उसके बगल में दी गई बेल आइकन पर क्लिक करके उसमें ऑल वाले ऑप्शन को अनेबल कर लीजिए, जिससे कि मेरी आने वाली सभी वीडियोस का आपके पास नोटिफिकेशन आ पाए और आप एक भी वीडियोस मिस ना कर पाएँ।
तो चलिए दोस्तों, अब देख लेते हैं कि एक ahu के अंदर पुली की ALIGNMENT किस तरीके से करी जाती है या किस तरीके से एक पुली की ALIGNMENT होनी चाहिए। उससे पहले छोटा सा ओवरव्यू दे देता हूँ पार्ट्स के बारे में, क्योंकि कुछ लोग अभी इस वीडियो पे नए आए होंगे, अगर जिनको पता है तो काफ़ी अच्छी बात है। तो सबसे पहले दो पार्ट मेन होते हैं ahu के अंदर, एक होता है आपका ब्लोअर, ये आप सामने देख पा रहे हैं, और एक होती है MOTOR जो कि ब्लोअर को घुमाने का काम करती है। तो इन दोनों के बीच में पुली और बेल्ट सबसे बड़ा री-, मेन रीज़न रहते हैं इन दोनों को घुमाने का। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं एक धागे के थ्रू हम पुली के बीच में सीध नाप रहे हैं। जी हाँ, ये ब्लोअर की पुली थी और ये है आपकी MOTOR की पुली, आप सामने देख पा रहे हैं ये है MOTOR की पुली। तो इनके बीच में हम सीध नापेंगे एक धागे के थ्रू। तो ये एक सिंपल प्रोसेस है, बहुत ज़्यादा सिंपल, आपको कहीं भी धागा मिल जाएगा। आपने सिंपली जो पुली का फ्रंट साइड रहता है, जैसे आप यहाँ पर देख पा रहे हैं ये ब्लोअर है और ये MOTOR का, MOTOR की पुली है, तो आपको दोनों पुली के फ्रंट साइड पे, जैसे यहाँ पर अभी आप सामने देख पा रहे हैं, इस तरीके से आपको धागा लगाना है।
पुली के फ्रंट साइड पे, जिससे कि आपको क्या पता चलेगा जो सीध है, यानी कि ब्लोअर की पुली और जो मोटर की पुली है उन दोनों के बीच की सीध पता चल जाएगी कि दोनों एक ही सीध में है या नहीं है। अगर वो एक सीध में नहीं है, इसका मतलब आपके सिस्टम के अंदर कोई ना कोई फॉल्ट ज़रूर क्रिएट होगा कुछ टाइम बाद या कुछ महीनों बाद। तो उससे पहले आपको इसको फिक्स करना पड़ेगा। तो इसको फिक्स करने के लिए आपको सिंपली एक धागा चाहिए, आपने सीध नापनी है इस तरीके से। आप थोड़ा सा गैप देख पा रहे होंगे मोटर के पुली के बीच में, आप अगर देख पा रहे हो तो, तो ये गैप किस वजह से आता है, जब आपकी मोटर आगे पीछे हो जाती है। तो कुछ इस तरीके से आपको मोटर को हिलाना है और हिला के आगे पीछे करना है। तो किस इस तरीके से आप धागा रखिएगा दोनों फ्रंट साइड पे और चेक करिएगा कि कैसे इनको सीध पे रखना है। जी हाँ, इन दोनों पुली को सीध में आपको रखना होगा। आप चाहे तो बैक साइड से भी कर सकते हैं। अब देखिए, अब ये बैक साइड से करा जा रहा है, अभी तक फ्रंट साइड से कर रहे थे पुली की, अब बैक साइड से कर रहे हैं। तो आपको धागे को पीछे की तरफ से लाना है और ब्लोअर की पुली पे कुछ इस तरीके से टच करना है। जैसे आप ये देख पा रहे हैं, टच करी हुई है। आपको देखना भी होगा कि वो जो धागा है बिल्कुल टच है या नहीं है। अगर वो बिल्कुल टच है, इसका मतलब आपकी मोटर ब्लोअर की पुली की सीध में है। जी हाँ, तो कुछ इस तरीके से आपको आपकी पुली की ALIGNMENT करनी होगी। आपने सिंपली दोनों धागे को या सॉरी एक धागे को लेके आपके पुली के फ्रंट साइड पे और बैक साइड पे रख के उसकी सीध नापनी है, जिससे कि आपको पता चल जाए आपकी मोटर की पुली और जो ब्लोअर की पुली है वो दोनों सीध में है। तो जो मोटर का बेस रहता है ना, वो कुछ इस तरीके का है, इसमें चार नट रहते हैं और आपको अगर आप यहाँ पर बीच में एक पार्ट देख पा रहे हो, इस पार्ट के थ्रू आप मोटर को आगे पीछे मूव कर सकते हैं। अभी मैं आगे दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप इसको आगे पीछे करेंगे। पहले हम वापस से इसको फिक्स कर लेते हैं। तो ये इसके कुछ बेस के नट हैं, इसको फिक्स करने के बाद मोटर आपकी कहीं हिलेगी नहीं। जी हाँ, क्योंकि हमने अब फिक्स कर दिया है, हमने धागे से उसकी सीध नाप ली है। अब सिंपली आपको इन चारों को, अब ये पार्ट जो आप देख पा रहे हैं जिसको आप आ, पानी से घुमाया जा रहा है, ये पार्ट के थ्रू आप मोटर को थोड़ा सा आगे और पीछे कर सकते हैं। अब वो क्यों करते हैं वो भी मैं आपको अभी बताने वाला हूँ कि किस वजह से इसको किया जाता है। तो जैसे कि हमने इसमें फ़िक्स कर दिया इन चारों पार्ट्स को, तो इन चारों पार्ट को फिक्स करने के बाद आप देखेंगे आपकी मोटर ज़्यादा हिलेगी नहीं, क्योंकि ये चार नट जो हैं या नट बोल्ट जो हैं ये फिक्स कर देते हैं मोटर को उस जगह पे जहाँ पर आपने उसको फिक्स करना होता है। तो चलिए एक छोटा सा और डिस्कशन कर लेते हैं पहले कि क्यों और क्या रीज़न रहता है इन सब चीज़ों का, या अगर आप ALIGNMENT नहीं करते तो क्या बड़ा रीज़न क्रिएट हो सकता है बाद में, एयर के फ़्लो में क्या दिक्कत आएगी वो भी समझ लेते हैं। तो सबसे बड़ा मेन रीज़न क्या रहता है, आपका एयर का जो फ़्लो है उसमें थोड़ी सी गड़बड़ी होना स्टार्ट हो जाती है। जी हाँ, क्योंकि जो आपकी मोटर है और जो ब्लोअर है उसका जो कनेक्शन रहता है वो एक बेल्ट के थ्रू रहता है।
अगर वो बेल्ट अच्छे से कनेक्ट नहीं रहती है या ये कह लीजिए थोड़ी भी लूज़ रहती है या कोई भी रीज़न रहता है उसके उसमें, तो वो बाद में एयर के फ़्लो में थोड़ा सा क्या कर देती है, दिक्कत क्रिएट करती है। यानी कि आपका जो एयर का फ़्लो है वो या तो ज़्यादा जनरेट नहीं हो पाएगा या आगे डक्ट के थ्रू जहाँ पर आपको कूलिंग चाहिए वहाँ पर एयर का फ़्लो अच्छे से नहीं जा पाएगा, जिससे कि आपको आगे चल के कूलिंग में दिक्कत देखने को मिलेगी या ये कह लीजिए कूलिंग की कंप्लेंट आ सकती है। तो मोटर के ALIGNMENT बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिससे कि क्या होता है ना, अगर मोटर और ब्लोअर आपस में अच्छे से कनेक्ट नहीं रहेंगे तो आप सिंपल सी बात है आपका ब्लोअर अच्छे से नहीं घूमेगा। अगर ब्लोअर अगर आपका अच्छे से नहीं घूमेगा, आपको पता है अगर आपका ब्लोअर नहीं घूमेगा तो आपकी एयर का फ्लो अच्छे से जनरेट नहीं होगा, क्वांटिटी कम हो जाएगी एयर की। और सबसे बड़ा रीज़न क्या रहता है, जो मोटर है उसमें सबसे ज़्यादा फॉल्ट देखने को मिल सकता है आपको। जी हाँ, क्योंकि जो बेल्ट है अगर उसका पोर्शन यानी कि पोजीशन अच्छी नहीं रहेगी तो वो आपके मोटर के अंदर का जो पार्ट होता है रोटर, उसमें फॉल्ट क्रिएट कर सकती है। आपके मोटर को ज़्यादा जोर लगाना पड़ेगा या ये कह लीजिए आपके मोटर को ज़्यादा काम करना पड़ेगा ब्लोअर को घुमाने में, जिससे कि आपके मोटर के जलने की सम, वो क्या कहते हैं, आपके चांसेस ज़्यादा रहता है। जी हाँ, आपके मोटर के जलने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। क्यों बढ़ जाते हैं? क्योंकि आपकी जो ब्लोअर और मोटर के बीच में कनेक्शन है वो अच्छे नहीं रहते हैं, जिसकी वजह से आपकी मोटर को ज़्यादा काम करना पड़ता है और ज़्यादा काम करने के वजह से वो ज़्यादा हीट हो जाती है और जलने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, जिसके वजह से क्या होता है आपको आगे चल के कोई ना कोई दिक्कत या परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। तो आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, जैसे अभी आपको दिखाया गया, या एक आप सिंपल सा एक धागा ले लेना है जो कि आमतौर पे आपको कहीं ना कहीं से मिल ही जाएगा, और आपने दोनों पुली के फ्रंट साइड पे चेक करना है उसकी सीध की दोनों पुली की सीध एकदम सही है या नहीं है, कहीं मोटर आपकी आगे पीछे शिफ्ट तो नहीं हो गई है। कभी-कभी क्या होता है ना, मोटर थोड़ी सी टिल्ट हो जाती है, टिल्ट यानी कि टेढ़ी हो जाती है, यानी कि अगर उसका पुली वाला हिस्सा आपका थोड़ा आगे की तरफ भाग जाएगा या पीछे की तरफ भाग जाएगा, जिससे क्या हो जाएगा जो बेल्ट है ना वो अच्छे से कनेक्ट नहीं कर पाती है। जैसे अब यहाँ पर बेल्ट कनेक्ट करी जा रही है ना, आप देख पा रहे हैं ये आपका ब्लोअर वाला हिस्सा है जो घूम रहा है अभी, ऐसे कुछ इस तरीके से आपकी बेल्ट कनेक्ट होती है पुली के ऊपर, और नीचे की तरफ आप मोटर पे देख पा रहे होंगे वो बेल्ट कनेक्ट है। तो इन दोनों को, दोनों पुली को बेल्ट कनेक्ट करके रहती है। अब थोड़ा सा भी अगर हिस्सा टेढ़ा हो जाएगा ना तो क्या होगा, वो बेल्ट अच्छे से मूव नहीं कर पाएगी। सबसे पहली बात, बेल्ट अच्छे से कनेक्ट ही नहीं हो पाएगी। कनेक्ट का मतलब है बेल्ट लूज़ रह जाएगी, या ये कह लीजिए आपका जो पोर्शन है मोटर वाला वो थोड़ा सा टेढ़ा हो जाएगा, जिसके वजह से क्या होगा आपका बेल्ट या तो ज़्यादा ही टाइट हो जाएगी या तो ज़्यादा ही लूज़ हो जाएगी, जिससे क्या होगा या तो वो घूमेगा ही नहीं, या तो अगर वो घूमेगा तो आपकी मोटर पे ज़्यादा लोड पड़ेगा, जो कि बाद में आपकी मोटर जल सकती है। तो आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी होगी। तो कुछ इस तरीके से हमने इसको कनेक्ट करने के बाद चला के भी देखा था कि कहीं बेल्ट लूज़ तो नहीं है या हमने जो कनेक्शन है वो अच्छे से किए हैं या नहीं किए हैं, इसको चेक करना पड़ता है। तो कुछ इस तरीके से आपको आपका PULLEY ALIGNMENT करनी होती है। सिंपल एक धागे की ज़रूरत है, ज़्यादा कोई बड़े इक्विपमेंट की ज़रूरत नहीं है, कैलिब्रेशन करना ऐसा कुछ नहीं है। सिंपल एक धागा लेके अगर आप करना चाहते हैं, कोई बड़ा रिस्की वाला काम नहीं है, अगर आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, अगर आपको नहीं आता है तो ज़्यादा छेड़छाड़ मत मत कीजिएगा, जिससे कि आपको बाद में कोई दिक्कत आए। तो ये वाला पोर्शन मैं आपको बताना चाह रहा था, ये क्या करता है, motor के प्लेटफॉर्म को आगे पीछे करता है, जिससे कि आपकी बेल्ट लूज़ और टाइट हो सकती है। जी हाँ, इसको घुम घुमाने से आपकी motor आगे शिफ्ट होती है, पीछे शिफ्ट होती है, जिससे कि आप बेल्ट को लूज़ और टाइट कर सकते हैं। तो ये सारी प्रोसेस देखने के बाद आपको एक चीज़ तो कंफर्म हो ही गई होगी कि ahu के अंदर कोई एक इंडिविजुअल पार्ट इंपॉर्टेंट नहीं रहता है, सारे पार्ट इंपॉर्टेंट रहते हैं, जिसके वजह से पूरा एक सिस्टम वर्क कर पाता है। जैसे कि आपको मैंने बताया, अगर motor थोड़ा बहुत दिक्कत दे रही है तो आपको आगे जाके एयर के फ़्लो में दिक्कत देखने को मिलेगी। अगर आपकी कोई पुली दिक्कत दे रही है या बेल्ट दिक्कत दे रही है या ब्लोअर दिक्कत दे रहा है, तो इससे ये पता चलता है कि कोई भी एक पार्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, बट सारे के सारे पार्ट इंपॉर्टेंट हैं जिसको आपको प्रॉपर चेक करना होता है। तो हमने इसको चेक कर लिया है, पुली की alignment कर ली है, जैसे आप सामने देख पा रहे हैं। तो मैंने यहाँ पर डैम्पर बंद करके रखा था। डैम्पर आपको पता ही होगा, एयर के फ़्लो को आप बंद या ये कह लीजिए एयर के फ़्लो को रोकने के लिए डैम्पर लगाए जाते हैं, जिससे कि आगे एयर का फ़्लो नहीं जा पाए, क्योंकि आगे ऑफिस का काम चल रहा था, जिसकी वजह से आगे एयर फ़्लो को भेजना ठीक नहीं था, जिसकी वजह से हमने यहाँ पर डैम्पर को बंद रखा था। अब मैं इसको खोल देता हूँ जिससे कि एयर का फ़्लो आगे जा पाए। तो आप पूरी प्रॉपर सावधानी से ये सब काम करिएगा, चलते हुए ahu के अंदर नहीं जाइएगा, क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा फ्लो होता है। यहाँ पर डैम्पर बंद था और हमारा जो गेट था ahu का वो खुला था, जिसके वजह से अंदर की तरफ वैक्यूम नहीं हो पा रहा था। अगर आपका डैम्पर खुला होता और आपने ahu चला दिया होता तो आपका जो वैक्यूम है अंदर की तरफ आवाज़ आती है, हवा जाती है इस गेट के थ्रू। तो जहाँ भी अगर आप ऐसा कुछ काम करेंगे तो प्लीज़ सावधानी के साथ करिएगा। तो मिलते हैं इसी तरीके की वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।